तो इसको जाने बिना कि वो तोड़ दिया कि ये टूट गए, ये जानना बहुत आवश्यक है। तो आज राष्ट्रीय कार्यकारिणी में और जो परसेंटेज ऑफ वोट जो होती है वो पार्टी की वोट होती है, तो विधायक के टूट जाने से पार्टी के जनाधार कम हो गया ऐसा नहीं कहा जा सकता है। हम अपनी विचारधारा को लेकर जब से चले हैं उस विचारधारा पर ही सरकार बनाए हैं और जनता के बीच में आते हैं। ये हमारी गठबंधन में बड़ी बेहतर समझौता रही है कि हम पूर्व में भी ये उन समझौता को, गठबंधन को अपने भाई के रूप में, अपने परिवार के रूप में इस गठबंधन को लिया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live. मैं हूँ अभिषेक मिश्रा। JDU के पदाधिकारियों की आज बैठक होने वाली है। कल JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है। JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष और Bihar के सीएम Nitish कुमार इसकी अध्यक्षता करने वाले हैं और माना जा रहा है कि इन बैठकों से बहुत कुछ निकलकर सामने आ रहा, आने वाला है। कई बड़े फैसले सामने आ सकते हैं। कोई स्पष्ट स्टैंड विभिन्न चीज़ों को लेकर सामने आ सकता है। तमाम तरह के मुद्दे हैं और हम समझने की कोशिश ये कर रहे हैं कि आखिर इन बैठकों से क्या निकलकर सामने आने वाला है। तो हमारे साथ बात करने के लिए Bihar सरकार के पूर्व मंत्री, JDU के बड़े नेता जय कुमार सिंह सर मौजूद हैं। और सवाल की शुरुआत यहीं से सर की बैठक से क्या निकलकर सामने आने वाला है?
नहीं, देखिए, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग है, सभी पार्टी की अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग होती है। हम लोग थोड़ी चौदह महीना बाद ये राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग होने जा रही है, तो नेशनल स्तर पर जो इशूज होंगे उसके बारे में बात की जाएगी। पार्टी की Bihar में अभी तुरंत चुनाव हुआ है, उसके बारे में भी बात की जाएगी। अपनी परफॉर्मेंस हमेशा हमारी बेहतर रही है, इस बार हमारा कम हुआ है, ये इसके पीछे क्या कारण है और कैसे संगठन मजबूत हो और सरकार और कैसे बेहतर भूमिका में हो, इसकी भी चर्चा आएगी। अन्य राज्य की चूँकि ये राष्ट्रीय कार्यकारिणी है, इसलिए अन्य राज्यों में हमारी सरकार, हमारी पार्टी की संगठन कैसी है, किस प्रकार के संगठन काम कर रही है, उसे और मजबूत करने के लिए क्या करना चाहिए, तो ये सारी बातें देश स्तर पर जितनी भी राज्य के पदाधिकारी हैं वो आ रहे हैं, तो ये बातें बृहद पैमाने पर पार्टी की होगी।
मैं लगातार देख रहा था, पटना को पोस्टरों बैनरों से पाट दिया गया है। Nitish कुमार और आपकी पार्टी का जो झंडा है वो पूरा लगाया गया है। JDU दफ्तर के बाहर हलचल तेज है। तो तैयारियां काफ़ी व्यापक पैमाने पर चल रही थी और काफ़ी जोश खरोश के साथ चल रहा था, लेकिन जोश को थोड़ा ठंडा कर दिया बीजेपी ने। अरुणाचल प्रदेश में आपकी पार्टी के छः सात में से छः विधायक तोड़ कर ले आए। सवाल ये नहीं है कि उन्होंने आपकी पार्टी को तोड़ लिया, सवाल यह भी है कि बीजेपी को कोई बहुत ज़रूरत नहीं थी। बीजेपी वहाँ अच्छी खासी स्थिति में थी, उन छः विधायकों की दरकार नहीं थी बीजेपी को, लेकिन तब भी आपकी पार्टी को तोड़ लिया, आपके विधायक को, आपके सात में से छः विधायकों को तोड़ लिया। तो वहाँ जो आपका अस्तित्व था उस पर संकट खड़ा कर दिया। आप वहाँ प्रमुख विपक्षी पार्टी की तैयार, लगता है ये सही हुआ?
नहीं, देखिए, ये राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग में उस प्रदेश के भी पदाधिकारी आएंगे, तो इसको जाने बिना कि वो तोड़ दिया कि ये टूट गए, ये जानना बहुत आवश्यक है। तो आज राष्ट्रीय कार्यकारिणी में संगठन के जो भी पदाधिकारी होंगे वो आएंगे कि वहाँ के विधायक को ए, क्यों गए या ले जाया गया, तो ये सारी बातें राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग के बाद ही ये, ये बोला जा सकता है स्पष्ट रूप से वहाँ के छः विधायक टूटने के पीछे क्या कारण था। कभी-कभी ऐसी भी मंशा होती है कि कभी-कभी विधायक अपने कारणों से भी नाराज़ हो जाते हैं, कुछ पाने की चेष्टा में भी टूट जाते हैं, तो ये भी कारण रहा है। लेकिन इस, इसलिए स्पष्ट रूप से भी ये कहना कि भाजपा ने तोड़ दिया है, ये कहना मैं शायद ही पहले हो जाएगा, इसको जानना आवश्यक है। इसलिए राष्ट्रीय कार्यकारिणी मीटिंग में इसकी विस्तृत चर्चा होगी और उस चर्चा में जो बात आएगी उस चर्चा के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस होगा, आपको जानकारी दी जाएगी।
लेकिन नुकसान तो हुआ ना, जो सात विधायक थे उसकी वजह से अरुणाचल प्रदेश में JDU मान्यता प्राप्त पार्टी थी। वहाँ Bihar के बाहर अरुणाचल प्रदेश ही दूसरा ऐसा बड़ा राज्य है जहाँ पर पार्टी का कोई अस्तित्व था, उस अस्तित्व पर संकट खड़ा हुआ है। तो ठीक है, आप बीजेपी के खिलाफ कुछ ना बोलना चाहते हो, बीजेपी के सर इसका ठिकरा ना फोड़ना चाहते हो, लेकिन इतना तो मानेंगे ना कि नुकसान हुआ है, बड़ा नुकसान हुआ है।
ना ना, बीजेपी तोड़ा होगा तो ठिकरा भी फोड़ा जाएगा, ऐसा कुछ बात नहीं है, लेकिन इस बात को जानना बहुत आवश्यक है। और पार्टी की हमारी जनाधार मिली है, वहाँ विधायकों की सीट नहीं, परसेंटेज ऑफ वोट हमारा मिला है तभी हमारा विधायक हुआ है। और विधायक एक व्यक्ति के रूप में जाता है और जो परसेंटेज ऑफ वोट जो होती है वो पार्टी की वोट होती है। तो विधायक के टूट जाने से पार्टी के जनाधार कम हो गया ऐसा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि जनाधार तो पार्टी को मिला है, जनादेश जो मिला था तो वो, लेकिन ये क्यों टूटे, विधायक टूटे या विधायक को तोड़ा गया, ये बात राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग होने के बाद और वो बात वहाँ के संगठन से जानने के बाद ही कुछ बोला जा सकता है। बाकी ऐसे टूटते रहते हैं पार्टी में, विधायक आते जाते रहते हैं, पार्टियाँ उससे कमज़ोर नहीं होती है। संख्या बल की चर्चा में वो कमज़ोर हो सकती है, लेकिन वो जनादेश और जनाधार में कमज़ोर नहीं होती है विधायक।
सर, सियासत की समझ आप बहुत बेहतर रखते हैं और आप भी जानते हैं कि जब बीजेपी वहाँ पहले से मजबूत स्थिति में थी, अरुणाचल प्रदेश में पहले से मजबूत स्थिति में थी, वहाँ इकतालीस विधायक शायद बीजेपी के हैं अगर मैं ठीक हूँ तो, ऐसे में आपकी पार्टी के जो छः विधायक टूटे हैं या तोड़ा गया है उनको अब कोई लालच दिया नहीं जा सकता, बहुत कुछ हासिल होने वाला नहीं है, क्योंकि बीजेपी पहले से वहाँ सत्ता में है, इन विधायकों की कोई दरकार नहीं है। सवाल यही उठ रहा है कि जब दरकार नहीं है तब क्यों टूटे, तब क्यों तोड़ा गया। और दूसरा सवाल ये है, सवाल अगर मगर का है, आप चाहें तो आपकी जो भी प्रतिक्रिया हो, लेकिन अगर बीजेपी ने तोड़ा है और ये खेल बीजेपी का है तो क्या Bihar में बीजेपी और JDU के रिश्ते सामान्य रह पाएंगे अगर एनडीए में ही सहमत का खेल चालू है?
नहीं, इसीलिए मैं कहा कि बीजेपी का वहाँ कोई आवश्यकता नहीं थी।
विधायक क्यों टूटे ये जाने बगैर किसी पर आरोप लगा देना, क्योंकि हमारे सहयोगी दल है भाजपा, उसको अनायास आरोप लगा देना ठीक बात नहीं होगा। इसलिए ये जानना आवश्यक है कि उनकी कोई आवश्यकता नहीं थी। कभी कभी देखिए सिद्धांतों और आइडियोलॉजी को संभाल कर लोग रखते नहीं हैं विधायक, उस आइडियोलॉजी के आधार पर आ तो जाते हैं लेकिन आइडियोलॉजी को पूर्ण रूप से धारण नहीं करते हैं। जो धारण नहीं करता है वो पदलोपता के कारण टूट जाता है।
आपकी पार्टी के या फिर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के जो राजनीतिक विरोधी हैं वो ये सवाल उठा रहे हैं, अरुणाचल की घटना का हवाला दे रहे हैं। एक खबर आई, परसों खबर आई कि आरएसएस ने ये डिमांड की है कि Bihar में यूपी की तर्ज पर लव जिहाद कानून होना चाहिए। तो बीजेपी और आरएसएस जिस तरह से अपने एजेंडे पर आगे बढ़ती दिखाई दे रही है, नीतीश कुमार कब तक अपमान सहेंगे, नीतीश कुमार कब तक बर्दाश्त करेंगे? अब तो कुछ उनको करना चाहिए। नीतीश कुमार के जो राजनीतिक विरोधी हैं, शिवानंद तिवारी हैं, आरजेडी के दूसरे नेता हैं, विपक्ष के दूसरे नेता हैं, वो सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, हम अपनी आइडियोलॉजी से कभी समझौता नहीं किए हैं। हम अपनी विचारधारा को लेकर जब से चले हैं उस विचारधारा पर ही सरकार बनाए हैं और जनता के बीच में जाते हैं। अपनी विचारधाराओं से कभी समझौता नहीं किए हैं। और जो लोग इस बात को सपना देखते हैं कि हम अपनी समझौता कर लेंगे, विचारधारा तोड़ देंगे, तो ये पार्टी टूट जाएगी, विचारधारा वही रहेगी। पार्टी विचारधाराओं पर चलती है, पार्टी छोटी बड़ी होती रहती है।
पार्टी नहीं, गठबंधन टूट जाएगा।
गठबंधन गठबंधन टूट जाएगा नहीं मैं बोल रहा हूँ, मतलब पार्टी छोटी बड़ी हो सकती है, हमारी विचारधाराओं की वजह से कभी कभी लोगों में नाराज़गी हो सकती है, लेकिन एक विचारधारा पर बनी हुई पार्टी उसे समझौता नहीं करती है और गठबंधन इस प्रकार का दबाव कभी नहीं दे सकता है, क्योंकि जानता है कि हमारी स्टैंड बहुत क्लियर रहती है, हमारी पार्टी का स्टैंड, हमारा नेता का स्टैंड बहुत क्लियर कट रहता है। इसलिए कभी भी हम पर इस प्रकार का थोपना कोई बातें आज तक अभी तक गठबंधन से नहीं हुआ।
तो आप ये कह रहे हैं कि गठबंधन पर चाहे जो भी असर हो, लव जिहाद जैसा कानून Bihar में नहीं बनेगा और इस तरह के एजेंडे Bihar में नहीं चलेंगे नीतीश कुमार के रहते हुए, नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री रहते हुए।
नहीं, लव जिहाद का तो मुद्दा हमारे यहाँ कोई है ही नहीं, किसी प्रकार का मुद्दा ही नहीं है।
नहीं, आरएसएस ने मांग कर दी।
और मा, के मांग करना हमारी सरकार चल रही है, हम उसकी आवश्यकता जब समझेंगे तो सत्ता के शीर्ष की कुर्सी पर बैठा हुआ व्यक्ति ही सरकार चलाता है, उसके निर्देशों पर सरकार चलती है। तो इस प्रकार की भी कोई आवश्यकता नहीं समझ रही है। और हमारे लीडर पूरी Bihar में विकास के मुद्दे पर चलते हैं, अमन चैन शांति Bihar में रहे उसको लेकर के चलते हैं, ये हमारे पास मुद्दा होते हैं। हम कोई ऐसा मुद्दा नहीं जो समाज को बांटने का काम करे, समाज में कोई अव्यवस्था पैदा करे, हम उस पर विश्वास नहीं रखते हैं। इसलिए ये सब मुद्दा बिहार के लिए नहीं हो सकता है।
एक आखिरी सवाल है सर, और सवाल ये है कि जब से बिहार में सरकार का गठन हुआ है, चौहत्तर सीटें बीजेपी के पास है, तैंतालीस सीटें आपके पास है। चौहत्तर और तैंतालीस का फ़र्क दिख रहा है, उसका असर दिख रहा है गठबंधन में भी, सरकार में भी, और लगातार एक परसेप्शन बना है। जैसे आर जी आर एस एस की तरफ से इस ये बयान आना, फिर बीजेपी की तरफ से मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर कोई प्रस्ताव न दिया जाना, अरुणाचल प्रदेश में पार्टी में टूट होना, फिर इस तरह का बयान आना कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनना चाहिए। आप कहते हैं कि चिराग पासवान को केंद्र की सत्ता से हटाइए, केंद्र की एनडीए से बाहर कीजिए। जे बीजेपी ये जवाब दे दे, दे देती है कि चिराग पासवान 2024 तक कम से कम एनडीए में हैं, उन 2019 में गठबंधन हुआ था। इन सारे सवालों से, इन सारे चीज़ों से एक परसेप्शन बनता है कि अब बीजेपी अपने हिसाब से JDU को ट्रीट कर रही है। क्या बहुत ईमानदारी से अगर आपसे ये सवाल पूछा जाए और बहुत ईमानदार जवाब की अपेक्षा की जाए, तो क्या वाकई ऐसा है कि बीजेपी और JDU के रिश्ते जितने सामान्य और जितने सहज पहले थे वो अब नहीं हैं, कम से कम 2020 के चुनाव के बाद?
देखिए, कुछ बातें तो मीडिया की भी चल रही है, कुछ न्यूज़ मीडिया बना रही है और परसेप्शन हो सकता है, लेकिन ये सच्चाई नहीं हो सकता है। शीर्ष स्तर पर किसी भी प्रकार की कोई बात उठी है, न समाधान हो की बातें हुई है। मैं समझता हूँ कि शीर्ष स्तर पर ये बातें जो जो आएगी बड़ी बेहतरी से इसको समझा दिया जाएगा। सीट के जहाँ तक सवाल है तो कम और ज़्यादा सीट का परिणाम पूर्व में आप देख चुके होंगे। तिरपन सीट लेकर भाजपा से हमारी समझौता हुई थी, बेहतर मंत्रालय हम लोगों ने दिया था, तो उस समय हम इकहत्तर थे, वो तिरपन थे। तो हमारी ये नहीं है कि सीट उनकी कम थी इसलिए उनको हमने कुछ कम दिया। ये हमारी गठबंधन में बड़ी बेहतर समझौता रही है कि हम पूर्व में भी ये उन समझौता को, गठबंधन को अपने भाई के रूप में, अपने परिवार के रूप में उस गठबंधन को लिया है और कभी किसी चीज़ को देने में कोताही नहीं की गई है। वो चीज़ें आप लोकसभा में भी देखे होंगे कि कोई कल्पना नहीं करता था कि दो सीट लाने वाली JDU बराबर पर लड़ेगी, तो अब देखते देखते वो समझौता हो गया था। तो ये जो सीटें की बात कुछ विपक्ष और कुछ मीडिया ने जो बात चला रही है कि भाई इसमें लगता है कि बहुत गड़बड़ है, कॉमन मिनिमम के प्रोग्राम की बात, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात यदि कही जाएगी तो समझौता लायक बात है, मानने लायक बात है।
नहीं तो आप ही ने कहा ना, आप आपने कहा, आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि JDU ये JDU की ये अपेक्षा है बीजेपी से कि वो केंद्र में चिराग पासवान को एनडीए से बाहर करें,
ये बात ये बात मेरा भी है, ये हम लोग लगातार कह रहे हैं कि जिस प्रकार से चिराग पासवान ने जो किया है, ये वहाँ रहता यहाँ नहीं रहता वो सवाल नहीं था, लेकिन जिस प्रकार ने भीतरघात किया है और भाजपा को भी गुमराह करने का प्रयास किया है, भाजपा की साख गिराया है, ऐसे व्यक्ति को न तो केंद्र में न राज्य में उनको होने की आवश्यकता है।
लेकिन बीजे
ये JDU का अपनी स्टैंड है। आज राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग में कल जो होगी इस पर कुछ बातें आएगी, तो हमें जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी से जो बातें छनकर आएगी उस पर उस स्टैंड होगा वो मेरा।
वही बीजेपी कह रही है कि नहीं 2024 तक रहेंगे साथ में।
मैं इसीलिए कहा कि बहुत सारे बातें शीर्ष स्तर पर नहीं है, कुछ बातें यदि हमारे स्तर पर आ जाती है तो शीर्ष स्तर पर से परिवर्तन होने का गुंजाइश रहता है।
अच्छा, मीटिंग में आप जा रहे हैं, मीटिंग में जाएंगे, आ, क्या फीडबैक देने जा रहे हैं नीतीश कुमार को आप?
नहीं, हम लोग नीतीश कुमार जी को हम लोग के तरफ से अपनी फीडबैक कार्यकर्ताओं का जो जो विधायक रहे हैं, मंत्री हैं, पूर्व मंत्री हैं और जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी के और राष्ट्रीय परिषद के मेंबर होंगे, ये हम जरूर एक संदेश देंगे कि आपकी बेहतर कार्य Bihar में रही है। हम अधिक सीटों का न जितना गठबंधन की द्वंद्व है, किसी प्रकार का भ्रम रही है और सही ढंग से गठबंधन की सामंजस्य जो स्थापित होनी चाहिए वो नहीं हो पाया है। वर्तमान जिस प्रकार गुजरा उससे लेसन लेते हुए भविष्य को बेहतर गठबंधन और बेहतर सामंजस्य यदि बने तो ही Bihar की अगली राजनीति में सत्ता की शीर्ष की कुर्सी पर बैठना और सरकार जनता की के मंशा के अनुसार हम काम कर पाएंगे, वरना बहुत मुश्किल होगी।
आपकी पार्टी के पुडुचेरी के पुडुचेरी में आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं मुरुगन, मैं उनका पूरा नाम भूल गया, मुरुगन सर हैं, और आज उनसे हमारी बात हो रही थी। उन्होंने कहा कि देखिए, बहुत सारी बातें उन्होंने कही, कहा कि अरुणाचल में बीजेपी ने जो किया वो ठीक नहीं किया और बीजेपी साउथ में नहीं आने जा रही है। बीज साउथ में हम लोग मजबूत हैं, पुडुचेरी में भी JDU पूरी तरह से मजबूत हैं और नीतीश कुमार 2024 में प्रधानमंत्री बनेंगे। ये तैयारी 2024 की है और कश्मीर से कन्याकुमारी तक JDU पदयात्रा करने जा रही है। जानकारी है इन कार्यक्रमों की आपको?
नहीं, जानकारी हमें इस बात की नहीं है कि 2024 की जो बात कर रहे हैं, ये बातें हम लोगों की जानकारी में नहीं है। मुख्यमंत्री Bihar में शुद्ध रूप से काम कर रहे हैं, Bihar के दायित्व को और Bihar में ही काम करना चाहते हैं, बेहतर Bihar में आउटपुट दिए हैं और Bihar में पार्टी के जितने भी वरिष्ठ हैं वो Bihar की में मुख्यमंत्री भी उनको देखना चाहते हैं। इसलिए मुख्यमंत्री जी भी राष्ट्रीय राजनीति में कोई प्रधानमंत्री के चेहरा बनने जा रहे हैं। कई बार मुख्यमंत्री के स्तर से भी हुआ है और हम लोगों ने भी कहा है कि ये एक भ्रामक बात अब नहीं होगी, स्पष्ट बातें होगी। नीतीश कुमार जी Bihar की सत्ता के शीर्ष की कुर्सी पर रहेंगे और कोई दल जो ये बोलते रहता है कि सीएम उम्मीदवार मध्यावधि चुनाव, तो जो भी दल हो, ये यदि भ्रम पाला है तो भ्रम रहेगा। नीतीश कुमार जी बंगाल के ज्योति बसु की तरह बने रहेंगे। इनको अपने कहना पड़ेगा एक दिन कि अब मैं Bihar में नहीं रहूँगा, बहुत हुआ, अब किसी साथियों को दूंगा। लेकिन यदि ये भ्रम पाल करके कुछ लोग जो षड्यंत्र करने का प्रयास कर रहे हैं, वो बिल्कुल षड्यंत्र रह जाएगा। और नीतीश कुमार जी Bihar के सीएम के लिए बहुत ही उपयुक्त और जनाधार वाले नेता हैं, वो बने रहेंगे।
तो नीतीश कुमार तब तक Bihar के मुख्यमंत्री रहेंगे जब तक वो खुद न चाहें कि वो अब इससे मुक्ति पालें, वो पद छोड़ दे। जब तक नीतीश कुमार पद नहीं छोड़ना चाहेंगे तब तक वो Bihar के मुख्यमंत्री रहेंगे। जो दूसरे सवाल हैं, पार्टी की अहम बैठक होने वाली है JDU के लिए आज का दिन, Bihar की राजनीति के लिए आज का दिन, कल का दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि JDU की राष्ट्रीय पदाधिकारियों की आज बैठक है, JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की कल बैठक है और इन बैठकों से बहुत कुछ निकल कर सामने आना है, तो इसलिए इन बैठकों पर नज़र है और उन बैठकों से क्या निकल कर सामने आने वाला है उसको पहले ही ढूंढने की कोशिश हम कर रहे हैं। इसीलिए हम Bihar सरकार के पूर्व मंत्री और JDU के बड़े नेता जय कुमार सिंह जी के पास आ गए थे। तो इस पूरे इंटरव्यू में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।